नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। अभी एक न्यूज आई है कि क्यों जो फॉर्मर सीएम है Om Prakash Chautala हरियाणा के, वो बहुत जल्द ही बाइज्जत बरी हो जाएंगे, मतलब फ्री हो जाएंगे, अपनी जेल टर्म को पूरा कर लेंगे। तो ऐसा क्या हुआ और कैसे उनकी जेल टर्म कम हुई, कैसे इसमें रिमिशन मिला, ये सब देखेंगे और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि वो जेल गए क्यों थे। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो फिर आप हमारे कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। कोर्सेज Prelims और Mains दोनों को ध्यान रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक के थ्रू आप इनको परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरी जितनी भी वीडियोस आती हैं इसके पीडीएफ आप मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। न्यूज क्या आ रही है, Om Prakash Chautala will be released from Delhi Tihar jail soon under special remission rules. अब देखते हैं Special Remission रूल क्या है और कैसे इनकी टर्म जो है वो कम हो गई या खत्म हो गई। अभी आपको पता होगा कि एक जेबीटी स्कैम हुआ था, junior basic training teacher scam था, रिक्रूटमेंट स्कैम। उसमें चौटाला 2013 से एक सजा काट रहे हैं और दिल्ली की tihar jail में बंद है। तो पहले जानते हैं कि ऐसा क्या हुआ था कि इनको जेल जाना पड़ा था। अगर आपको याद होगा कि एक स्कैम 1999 में किया गया था इनकी गवर्नमेंट द्वारा जब ये सीएम थे, तो वहां पे कुछ जेबीटीज को अपॉइंट किया गया था, रिक्रूट किया गया था विद सम फेक डॉक्यूमेंट, बहुत फेक डॉक्यूमेंट लगा के। तो उसमें उस समय के जो एक 1989 बैच के आईएएस ऑफिसर थे वो एक विसल ब्लोअर भी बने थे इस केस में। अब कुमार जो संजीव कुमार जो विसल ब्लोअर थे, उनका ये कहना था कि जो एक प्राइमरी लिस्ट बन के आई थी उस लिस्ट को चौटाला गवर्नमेंट ने चेंज करा दिया था और फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगवाए थे नए कैंडिडेट्स के। अब बाद में ये विसल ब्लोअर बने, इन्होंने कोर्ट में कंप्लेन की। कोर्ट में जब ये गए तो चौटाला ने भी पलट के ये कहा कि नहीं, इसमें मैं अकेले अकम्प्लिस नहीं था, ये इसने भी किया था, तो इसने खुद ही ओरिजिनल लिस्ट को चेंज कर दिया था, हमने ऐसा कुछ नहीं किया था। तो यहाँ पे एक सीएम और आईएएस के बीच की फाइट थी। ये फाइट लंबी चली, सीबीआई कोर्ट बैठा, सीबीआई कोर्ट ने फाइनली एक जजमेंट दिया, सुप्रीम कोर्ट भी केस गया और फाइनल यही वर्डिक्ट आया कि ये सब लोग, इन लोगों ने मिलके लगभग 3 से 4 लाख रुपए कैंडिडेट से लिए थे और फर्जी फेक डॉक्यूमेंट्स के थ्रू रिक्रूटमेंट्स कराई थी, और जो जेन्युइन लोग थे उनको लिस्ट से बाहर कर दिया गया था और जो फेक डॉक्यूमेंट्स के थ्रू लोगों को जेबीटी की जॉब्स, गवर्नमेंट जॉब्स उस समय मिल गई थी। और उस समय कोर्ट ने 2013 में वर्डिक्ट डिलीवर करते समय अलग-अलग लोगों को अलग-अलग सजाएं दी थी। चौटाला के साथ 53 लोग कन्विक्ट हेल्ड किए गए थे, जिसमें चौटाला खुद थे, चौटाला के बेटे थे, संजीव कुमार आईएएस ऑफिसर जो एक विसल ब्लोअर थे। तो पहली बार ऐसा देखा गया कि विसल ब्लोअर को भी कोर्ट ने कन्विक्ट हेल्ड कर लिया, क्योंकि वो भी एक अकम्प्लिस माने जा रहे थे, कॉन्स्पिरेसी का पार्ट थे, पूरे करप्शन का पार्ट थे। अभी जजमेंट चलती रही, फाइनली और 10 साल की जो सज़ा है वो 2013 में ही सुना दी गई थी। अब इससे पहले भी कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी जेल टर्म्स ये ले चुके थे इस केस में लेके, क्योंकि सीबीआई काफ़ी लंबे समय से चार्जशीट फाइल करके सेशन कोर्ट और फाइनली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक आई थी। अब यहाँ पे ये बात आ रही है कि ये Ex CM जो है ओपी चौटाला, ये tihar jail से फ्री हो जाएंगे। फ्री क्यों होंगे? Delhi Govt के रेमिशन ऑर्डर आए हैं, तो एक बार रेमिशन ऑर्डर देखते हैं। दूसरी चीज हमें ये जानना है कि इनके फ्री होने के क्या पॉलिटिकल मायने हैं, क्या पॉलिटिकल एंगल्स यहाँ पे देखे जा रहे हैं, क्या ये वापस आने के बाद अपनी आईएनएलडी को वापस से वैसी एक पॉलिटिकल पार्टी कर सकते हैं जो देवीलाल के टाइम में रही थी। तो देखेंगे ताऊ देवीलाल वाली पॉलिटिक्स ये आगे कैसे बढ़ाएंगे और आगे चौटाला क्लैन कैसे चलेगा। अब यहाँ पे अगर हम लीगल प्रोविजंस देखें जिससे चौटाला, Om Prakash Chautala को बेनिफिट मिला है, कि आपको याद होगा कोविड नाइनटीन के आउटब्रेक के चलते इमरजेंसी पेरोल्स दे दी गई थी जेल्स को डिकंजेस्ट करने के लिए। बहुत सारे जेल से बहुत सारे कैदियों को रिहा कर दिया गया था, क्योंकि कोर्ट ये मान के चल रहा था या जेल अथॉरिटीज ये मान के चल रही थी कि ये एक साथ जिस तरह से स्क्रैम्बल्ड अप होकर रहते हैं वैसे कोविड होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। अब इनकी ये जो कोविड रिलीफ था ये फरवरी 21 को खत्म हो जाना था, फरवरी 21, 2021 को इनको वापस से सरेंडर करना था और जेल में वापस आना था। अब यहाँ पे इनकी जो रिटर्न की डेट है इसको दिल्ली हाई कोर्ट ने फिर से बढ़ा दिया, इनकी बीमारी को देखते हुए, इनकी एज को देखते हुए। लेकिन अभी हाल ही में Delhi Govt का एक ऑर्डर आया, जिस दिन इनको सरेंडर करना था उस दिन से इनकी दो मंथ और 27 दिन की सजा बची हुई थी। लगभग साढ़े नौ साल ये काट चुके थे जेल में इस जेबीटी स्कैम में। ओवरऑल आठ साल पिछले और लगभग एक से डेढ़ साल अलग अलग समय पे। तो यहाँ पे जो नौ साल नौ महीने की ये सजा थे काट चुके थे, इनके पास बचे थे दो महीने सत्ताईस दिन। अब ऐसे में Delhi Govt एक ऑर्डर ले आती है जिसमें वो कन्विक्ट्स को कुछ बेनिफिट देती है। इसको Special Remission order भी कहा गया, जिसमें यह कहा गया कि हर वो पर्सन या हर वो जो कन्विक्ट है जो दस साल जिसको सजा मिली हुई है और वह उसमें से लगभग साढ़े नौ साल जेल में बिता चुका है, नाइन पॉइंट फाइव ईयर्स अगर जेल में बिता चुका है, तो अगले जो छह महीने उसके बचे हैं उसको रिमिट कर दिया जाए, वो सजा माफ कर दिया। जैसे कि आपको पता है ये प्रेसिडेंशियल और गवर्नर, गवर्नर की पावर होती है जिसमें रिमिशन जो है वो दे दिया जाता है कन्विक्ट्स को। तो यही इसी तरह से Delhi Govt ने कन्विक्ट्स को रिमिशन दिया और उसी में से एक कन्विक्ट ये भी थे, ये लगभग साढ़े नौ महीने nine point nine month in fact ये सजा काट चुके थे। तो Om Prakash Chautala जो है उनकी जो जेल टर्म है वो 9.9 मंथ्स की पूरी हो चुकी थी और लगभग तीन मंथ उनके पास बचे थे और ये तीन मंथ की अब उनको रिमिशन मिल गई, यानी नौ महीने नौ साल और नौ महीने की सजा काटने के बाद ये माना गया कि उन्होंने अपने टेन ईयर की जेल टर्म को, अपनी कन्विक्ट की टर्म को पूरा कर लिया। तो अब ये कहा जा रहा है कि now he will be a free man. अब उनको वापस जाना है क्योंकि वो पेरोल पे बाहर थे, वापस जाके tihar jail अथॉरिटीज के सामने सरेंडर करना है। tihar jail अथॉरिटी उनके रिमिशन के ऑर्डर को फाइनलाइज करके उनकी जेल टर्म को कंप्लीट करके उनको प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करके रिलीव कर देगी, जेल से रिहा कर देगी। तो रिलीज हो जाएंगे जेल से और फिर वापस उनको अब जेल नहीं जाना पड़ेगा। ये वन फॉर ऑल हो गया। अब साथ ही साथ एक चीज और देखते हैं कि इनके आने से अटकलें लगाई जा रही हैं कि जो पॉलिटिक्स है हरियाणा की वो फिर से बदलेगी। जैसा कि आपने देखा हरियाणा में लास्ट टाइम जो गवर्नमेंट आई थी वो इन्हीं के ग्रैंडसन दुष्यंत चौटाला की जेजेपी की जो नई पार्टी बनी थी उसके साथ मिलकर आई थी। दुष्यंत चौटाला इस समय डिप्टी सीएम भी हैं और बीजेपी के साथ कोलिशन में 10 एमएलए देके सरकार चला रहे हैं। तो यहाँ देखते हैं कि ऐसा क्या हुआ, देवीलाल जो एक समय में हरियाणा में इतने फेमस माने जाते थे और कहा जाता है 1967 के बाद सिर्फ ताऊ देवीलाल का नाम सिरसा ही नहीं पूरे हरियाणा में लिया जाता था, ऐसा क्या हुआ कि फैमिली में ऐसा डिस्प्यूट हुआ और जो उनकी अपनी फॉर्म की हुई आईएनएलडी पार्टी थी, इंडियन लोकदल जो पार्टी थी, उसका पॉलिटिकल फ्यूचर क्यों इतना डल और ब्लीक हो गया। तो देखेंगे देवीलाल के चार बेटे थे, ओपी चौटाला जिसमें से सबसे बड़े थे, यही पॉलिटिक्स में आगे बढ़े। आगे इनके दो बेटे आए, अजय सिंह और अभय सिंह। अब अजय सिंह जो हैं वो आप देखेंगे कि <clears throat> दुष्यंत के साथ दुष्यंत के साथ उन्होंने मिलकर अपनी जेजेपी बना ली और वो इस पूरे के पूरे जेबीटी स्कैम से बाहर होके बाइज्जत बरी होके पॉलिटिकल मेन कोर्स में आ गए। ठीक है, तो उनका जो मेन एजेंडा था वो यही था कि मुझे बाइज्जत बरी कर दिया जाए, उसके लिए उन्होंने जेजेपी फ्लोट की और बीजेपी के साथ टाई अप कर लिया। लेकिन दूसरी तरफ अभय सिंह चौटाला जो है वो सिरसा से इकलौते आईएनएलडी के चुने चुने हुए एमएलए बचे थे लास्ट इलेक्शन में, और इस फार्मर प्रोटेस्ट के चलते अभय ने भी जो है रिजाइन कर दिया था। तो इस समय वो एमएलए नहीं है, वो रिजाइन कर चुके हैं क्योंकि फार्मर प्रोटेस्ट में वो ये दिखाना चाहते हैं कि आईएनएलडी जो है वो फार्मर्स के साथ खड़ी है। जब से ताऊ ताऊ बाहर हैं, जब से आप देखेंगे ओम प्रकाश बाहर हैं, तब से वो काफ़ी लंबे समय से सारे फार्मर्स से मिल रहे हैं, अलग अलग मीटिंग्स को एड्रेस कर रहे हैं, एज अ स्पीकर कई जगह जा रहे हैं। तो कहा जा रहा है कि अपनी आईएनएलडी के वो दिन जो उनके समय में थे और उनके फादर यानी देवीलाल के समय में थे, उसको वो रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं और फिर से हरियाणा में आईएनएलडी जो है वो एक स्ट्रांग होल्ड की तरह फार्मर पार्टी बन के उभरने की कोशिश कर रही है। तो देखते हैं इसके आगे क्या मायने हैं। लेकिन कई लोग ये मान रहे हैं कि इनकी इतनी एज हो चुकी है, इनके बैठने नहीं बैठने से चीज़ों का फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अब यूथ जो है वो डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है, उसको अब उसको अब अलग तरह का जो मॉडर्न डेवलपमेंट है वो चाहिए। फार्मिंग नो डाउट आज भी एक बैकबोन है उस स्टेट की, और फार्मर्स आज भी ऐसी पॉलिसी से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं जहां पे गवर्नमेंट उनके अकॉर्डिंग पॉलिसीज बनाती है और उन्हीं पॉलिसीज पे वो वोट भी देते हैं। लेकिन देखते हैं आईएनएलडी अपनी वापस सिचुएशन को कैसे रिगेन कर पाएगी और जो लॉस्ट बैटल ग्राउंड उसे कैसे रिवाइव कर पाएगी। तो आशा करता हूँ टॉपिक आपको समझ में आया होगा। मिलेंगे इस तरह की और पॉलिटिकल न्यूज में।